बॉलीवुड इंडस्ट्री अपने आप में एक इतना गहरा समंदर है जिसकी गहराई को माप पाना वाकई मुश्किल है। ये एक ऐसा अद्भुत समंदर है जिसकी गहराई में आपको बॉलीवुड से जुड़े ढेर सारे किस्से और कहानियाँ मिलेंगे। और आज इन्हीं गहराइयों में से मैं आप सबके लिए एक ऐसा ही अद्भुत किस्सा लेकर आया हूँ। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शिवम, आप सबका दोस्त और Bollywood Retro का होस्ट। ये वही कामयाब जोड़ी है जिसे साठ और सत्तर के दशक में लोगों ने काफ़ी पसंद किया। फिर वो चाहे फिल्म कटी पतंग हो या फिर बहारों के सपने या फिर धर्म और कानून। इस जोड़ी को लोग चलचित्र में देखना वाकई पसंद करते थे। इन सब के अलावा एक फिल्म का और जिक्र आता है। जी हाँ, 1970 में रिलीज फिल्म Aan Milo Sajna और आज का किस्सा इसी फिल्म से जुड़ा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, 1970 में Rajesh Khanna जी और Asha Parekh की जोड़ी एक बार फिर पर्दे पर दिखाई दी और फिल्म थी Aan Milo Sajna। दरअसल फिल्म Aan Milo Sajna में एक गाने की ज़रूरत थी, इसलिए फिल्म के गीतकार, फिल्म के संगीतकार और फिल्म के गायक यानी कि Lakshmikant-Pyarelal जी, Anand Bakshi जी और किशोर कुमार जी के बीच एक लंबी बैठक हुई। बैठक का उद्देश्य इस गाने को तैयार करने का था। इस फिल्म के कहानियों के अलावा इस फिल्म के गाने भी काफ़ी सुपरहिट रहे। इस फिल्म का एक बहुत ही मशहूर गाना है जिसके बोल हैं Acha to Hum chalte hain। गाने का मूड रोमांटिक होने के साथ साथ ही गाने की थीम में हीरोइन की तरफ से कुछ शिकायतें भी होनी चाहिए थी, तो कुछ इस थीम पर गाने को बेस होना था। मगर जब एक लंबी बैठक के बावजूद कोई निष्कर्ष नहीं निकला तो हमारे किशोर दा उठ खड़े हुए और किशोर दा के मुंह से ये लाइन निकल गई, Acha to Hum chalte hain। जिसके जवाब में Lakshmikant-Pyarelal जी ने कहा, फिर कब मिलोगे। और इसका जवाब देते हुए एक बार फिर किशोर दा ने कहा, जब तुम कहोगे। इन सभी बातों को वहीं बैठे Anand Bakshi साहब भी सुन रहे थे और तभी वो उठ खड़े हुए और कहने लगे कि मुझे मेरे फिल्म का गाना मिल गया है। तो इस तरह फिल्म का मुखड़ा तैयार हुआ और इसी बैठक में फिल्म का अंतरा भी तैयार किया गया और तब जाकर बैठक समाप्त हुई। तो ये थी इस गाने की रचना की कहानी। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। Till then take care, bye bye.